देख रहे हैं ये मारपेट ये बस एंडिंग है इसके पहले कैसे धुनाई हुई जंडे बड़ से वो हम आपको नहीं दिखा सकते हैं लेकिन बस इतना समझ लीजिए कि गजब गदर काटा इन लोगों ने अब पूछेंगे कि कौन है ये लोग क्या है मामला तो जान लीजिए ये खाकी वाले हैं जिनके कंधे पर लॉएन ओर्डर की बड़ी सबसे बड़ी जिम्बिदारी है और ये दंगल का रिंग है राई ब राक से जंक कर पीटा और बाद मी जैसे तैसे पिट रहे सिपाही को आसपास खड़े बाकी लोगों ने छुड़वाया और इस मारपीट में घायल सिपाही को फोरण अस्पताल पहुचाया गया वही सी दौरान मारपीट का वीडियो किसी ने बना डाला जो वाइरल हो गया जिसके बाद तुमानो पुलिस महकमे में हरकंप मच गया क्योंकि इस मामले को लेकर पॉलिटिकल पार्टियों ने भी यूपी पुलिस और सरकार को घेरना चुशुरू कर दिया देखे कि कैसे नेता प्रतिपक्ष अखलेश व्यादव ततपरता दिखाते हुए इस वीडियो को ट्विटर पर शेयर करते हुए सरकार पर हमलावर होते हैं अखलेश इस पूरे मामले को भ्रष्टाचार से जुड़ा हुआ बताते हैं और लिखते हैं कि भाजपा सरकार में बेइमान के हाथ में लाथी है और इमानदार प्रतारना का शिकार हो रहे हैं उत्तर प्रदेश की एकजिला जेल में भ्रष्टाचार में साथ ना देने पर पलिस वाले ही पलिस वाले को पीट रहे हैं पलिस के जूठे मुकदमे करने वाली भाजपा सरकार ने पलिस को भ्रष्ट कर दिया है कोई सुनने वाला है क्या सोचल मीडिया पर सवालों के बीच पोलिस की सफाई भी आ जाती है और एक्शन भी होता है हम लोग जेल पर आये और सारी जांच की उसको बाद उनको अस्टिकरन दिया गया और इसके बाद उनके खिलाब विभागी एक कारेवाई संस्कित कर दे गई समस्त बंदी रच्चकों को फटाने के लिए लिख दिया गया और उनके द्वारा मुकेश दुवे के प्रातना पत्र के आधार पर थाना खोतवाली में मुकदमा धर्ज कर लिया गया है और अग्रिम कारवाई की जा रहे है मामला जब वारल हुआ तो राइबरेली जेल के अधिकारियों से लेकर यूपी के डीजी जेल तक हरकत में आए जहां राइबरेली जेलर ने बयान जारी करते कुई पांचो आरोपी पोलिस कर्मियों के ओपर कारवाई की तो वही डीजी जेल ने ट्वीच के माध्यम से कारवाई की बात को मीडिया के साम में रखा वही फीडित सिपाही मुकेश दुबे के अप्लिकेशन के आधार पर शहर कोतवाली में फायार भी दर्ज कर ली गई है लेकिन विवात किस बात को लेकर था क्यों ये मारपीट हुई इसकी जानकारी पोलिस की ओर से गोल मोल कर दी गए कि क्या वाक कई इन जगड़े मारपीट की जड़ में ब्रश्टाचार और आविवस्था ही है जो कि आरोप लगाए जा रही है अब इसका जवाब मिलना बाकी है यूपी तक की कोशिश होगी कि हम जल्द आपको इस स्टोरी से जुड़ी सारी हकीकत पहुचा सके